तो जैसे कि आप जानते हैं बोर्ट का टाइम टेबल अल्रेडी रिलीज हो चुका है 23 एप्रिल से आपके एक्जाम स्टार्ट होने वाले हैं क्लास 12 महाराश्ट्रा बोर्ड के तो जल्दी जल्दी सिलिबस कंप्लीट करने के लिए हम पूरी तरीके से ट्राइ करेंगे थोड we will try our best to cover your as much syllabus as possible from our side आप अपना रिविजिन जारी रखें बाकी के वीडियोज रिवाईिस करते रहें बाकी के चैप्टर्स को वीडियोज देखकर रिवाईिस करते रहें और अपना प्रिपरेश्ण चालु रखें टेक्स्ट्बुक के जो पीछे के exercise questions है वो exercise questions अच्छे से प्राक्टिस करें क्यूंकि उन में से 90% क्वेश्चन आता है बागी का 10% अब्जेक्टिफ जो होता है वो टेक्स्ट बुक के इन टेक्स्ट से आता है तो आज हम आपके लिए लेकर आएं Molecular Basis of Inheritance का next session हमने पहले वाले session में बात की थी कि eukaryotic DNA का packaging कैसे होता है मतलब दो मीटर लंबा DNA एक छोटे से cell के अंदर कैसे पैक कर सकते हैं तो आज हम बात करेंगे आगे के पार्ट के बारे में that is chromatin chromatin याने की क्या होता है condensed chromosome मतलब जब cell division होता है cell division के time पे क्या होता है समझो ऐसा कोई cell है और इस cell के अंदर आपका nucleus है nucleus के अंदर DNA है जब यह cell divide होगा तो cell जब divide होगा तो दो daughter cells बनती है और दोनों daughter cells में equal division होता है DNA का मतलब जितना DNA एक daughter cell में जाएगा उतना ही DNA दूसरा daughter cell में भी जाता है तो यह जब DNA cell divide करता है मतलब जब आपका cell division होता है तो DNA division होता है कर्यों काइनेसी होता है तो जब cell division हो रहा है उसी time पे आपका nucleus भी divide होना चाहिए तो nucleus divide होने की time पे आपका अंदर जो chromosome है मतलब आपके अंदर जो chromatin आपके DNA जो है वो chromatin network के form में होते हैं तो वो chromatin network chromosome बन जाते हैं, chromosome बनने के बावजूद भी थोड़ा material chromatin के form में रह जाता है, देखो मैं क्या बात कर रही हूँ, सुनो अच्छे से, समझो, imagine करो यह आपका cell है, और cell के आजू-बाजू में यहाँ पर आपका ऐसे thread-like structures present है, ठीक है, और बीच-बीच में ऐसे dark molecules present र कर देती हूँ, ध्यान से देखो मैं आपको you chromatin और heterocratin के बारे में बताने जा रहे हूँ, यह आपका cell है, और यह हमारा nucleus, यह हमारा क्या है, nucleus, nucleus का यह है nuclear envelope, यह क्या है अपना nuclear envelope, मतलब nucleus के बाहर का जो membrane होता है, eukaryotic cell का nucleus developed होता है, उनके nucleus के बाहर एक special membrane present होती है, जिसको हम बोलते है nuclear envelope, क्या बोलते हैं उस membrane को हम nuclear envelope, nuclear envelope के अंदर आपका nucleus का structure present है, यहाँ पर nucleolus होगा, इसको हम बोलेंगे nucleolus, क्या बोलेंगे इसको nucleolus, जो ribosome synthesis में help करता है, और nucleolus के अलावा, जो अंदर thread like structure present है, देखो आपको thread like structure दिखाई दे रहा है, और बीच में dark spots दिखाई दे रहा है, तो यह dark spots और यह thread like structure आखिर है क्या चीज़, यह जो dark spots हैं, इनको हम बोलते हैं heterocromatin, क्या बोलते हैं इनको हम heterocromatin, और जो light thread like structures है, यह पूरी जगे पे यह जो धागा धागा अंदर spread हुआ है, इस thread like structure को हम बोलते हैं, u-chromatin, क्या बोलते हैं इसको हम, u-chromatin, अब सबसे पहली बात तो आपको यह समझना है कि chromatin इस word का मतलब क्या है, what do we mean by the word chromatin, तो chromatin याने की chromosome plus protein, chromatin मतलब क्या होता है, chromosome, आपका जो chromosome का thread like structure होता है, वो chromosome जब protein के साथ bind हो जाता है, तो उसको हम बोलते हैं chromatin, chromosome plus protein को हम क्या बोलते हैं chromatin, मतलब आपका जो cell division होने वाला है, आपका cell जब divide होने वाला है, तो उसके अंदर का DNA जो है, वो DNA भी divide होगा, क्योंकि cell divide होगा, तो cell के अंदर का material भी divide होगा, तो material divide होने से पहले वो chromosomes बनाता है, तो chromosomes बनने के बाद भी थोड़ा सा chromosome, thread के structure में present रहता है, तो वो जो थोड़ा सा chromosome बचा है, उस थोड़े से chromosome को हम बोलते हैं chromatin, chromatin network दो टाइप के होते हैं, एक होता है heterocromatin, एक होता है u chromatin, आपको यहाँ पर difference क्या दिखाई दे रहा है जो हमारा heterocromatin है, वो dark color का है, और जो u chromatin है, वो light color का है, देखो यह thread like structures जो है, यह आपके u chromatin है, यह अंदर, देखो red color से अगर मैं बना दूँ आपके understanding के लिए, तो आपको बहतर तरीके से समझ में आएगा, क्यूंकि आपकी understanding बहुत matter करती है, अगर मैं ऐसा कुछ thread like substance बना दूँ, तो यह हो गया आपका u chromatin, क्या बन जाएगा यह आपका u chromatin, तो जो thread like पतला पतला structure मैंने बनाया है, वो है u chromatin, और जो condensed structure है, जो मोटा सा structure है, वो है आपका heterocromatin, दोनों के बीच में सबसे पहला difference क्या है, कि यह dark stain होता है, और u chromatin light stain ह होता है, dark stain क्यों होता है, क्योंकि बहुत सारा chromosome material, मतलब ऐसा imagine करो कि chromosome का बहुत सारा thread, एक साथ बंधा हुआ है, अब जो thread एक साथ बंधा हुआ होगा, उसमें आप एक drop का color डालोगे, आप अगर उसमें एक drop ink भी डालोगे, तो वो पूरा का पूरा color absorb कर लेगा, और dark spot के ऐसा दिखेगा, और अगर मैंने उसी धागे को खोल दिया, तो वो धागा light color का दिखेगा, मतलब आप imagine करो आपने black color का धागे का गिट्टी लिया, जब वो black color का धागे का जो गिट्टी है, वो एक साथ आप देखते हो, तो कितना dark दिखता है, लेकिन अगर वही धागा मै खोल दू, तो हमको क्या वो धागा dark dark दिखाई देगा, नई, वो एक दम पतला दिखाई देता है, बाल का example ले लो, जब बहुत सारे बाल हम एक साथ लेते हैं, तो dark दिखाई देता है, एक single बाल लेते हैं, तो वो light दिखाई देता है, तो उसी तरीके से जो condensed chromosome होता है, वो कि electron microscope के नीचे कैसा structure दिखाई देता है, nucleus का वो diagram है, तो electron microscope के नीचे, अगर आपको nucleus देखना है, तो आप colors add करते हो, तो जो part ज़ादा color absorb करेगा, मतलब वो heterochromatin है, क्योंकि उसका chromosome एक दम condensed है, और जो part light color का दिखाई देगा, वो you chromatin है, क्योंकि वो open form में है, वो thread like structure में है तो होता क्या है, अगर आपको cell division करना है, आपको replication करना है, तो आपका chromosome simple form में present रहना चाहिए, तो ही आप उसको divide कर पाओगे, जैसे समझो ये एक marker है, इस एक marker को तोड़ना आसान है, लेकिन अगर ऐसे मैं 4-4 marker एक साथ रखू, तो क्या इनको मैं तोड़ पाऊंगी, difficult हो जाएगा, तो अगर single chromosome का fiber present है, एक single chromatin network present है, तो उसको divide करना आसान है, लेकिन अगर condensed chromosome है, तो उसको divide करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, और इसलिए बोलते हैं कि heterochromatin जो होते हैं, वो transcriptionally inactive molecule होते हैं, मतलब उन से ना तो proteins बन सकती हैं, ना आगे division हो सकता है, और u chromatin ज इन से सारा message आप आसानी से read करोगे, देखो DNA का काम क्या होता है, genetic information को carry करना, अब उस genetic information को पढ़ने के लिए, वो simple form में present होना चाहिए, क्योंकि DNA के अंदर सारी genetic information code words में होती है, DNA के पास सारी genetic information कैसे present होती है, code words में present होती है, तो अगर वो DNA simple form में open है, तो code word आसानी से read किय आजा सकता है, लेकिन अगर वो DNA ऐसे complicated form में present होगा, तो क्या हम इसको read कर पाएंगे, मतलब क्या कोई भी cell, कोई भी enzyme, इस DNA को read कर पाएगा, नहीं, तो heterochromatin जो condensed होते हैं, they are transcriptionally inactive, uchromatin जो light होते हैं, जो thread like होते हैं, they are transcriptionally active molecule, I hope आपको थोड़ा समझ में आया होगा, चलो theory देख लेते हैं, uchromatin और heterochromatin की, तो देखें, यहाँ पर क्या बताया गया है, heterochromatin, in eukaryotic cells, some segment of chromonema, या उसको chromosome आप बोल सकते हो, in eukaryotic cell, some segments of chromosome, during interphase and early prophase, remain in a condensed state, क्या बोला गया हमको इधर पे, कि cell division के time पे, eukaryotic cells का अगर हम example लें, तो cell division के time पे, जो आपका DNA होता है, जो आपका chromosome होता है, थोड़ा सा chromosome, some segments of chromosome, they remain in the condensed state, S phase, देखो, 11 standard में आपने cell division पढ़ा था, cell division में आपने चार अलग-अलग phases पढ़े थे, पहले आता है G1 phase, फिर आता है S phase, फिर आता है G2 phase, और फिर आता है M phase, Profase, Metaphase, Ana of a wave, Steelhouse phase होता है, तो यह eq cyclic process है, तो हमारा जो DNA replication है, cell division करने के लिए जो DNA replication होता है, वो कौन से phase में होता है, S phase में होता है S phase में, S phase को हम बोलते हैं, synthesis, synthesis phase याने कि वहां पर आपका DNA replicate करने के लिए ready हो रहा है, तो S phase में DNA replication होता है DNA replicate करते वक्त थोड़ा सा DNA पीछे चूट जाता है जब DNA replication होता है तो थोड़ा सा DNA पीछे चूट जाता है अब वो DNA अगर condensed form में है तो उसको heterochromatin बोलेंगे और अगर वो loose form में है तो उसको eukromatin बोलेंगे देखो क्या बताया है in eukaryotic cells some segments of chromosome remain in a condensed state condensed state मतलब ऐसा एकदम उल्जा हुआ एकदम closed packed these region constitute heterochromatin तो ऐसे condensed state को हम क्या बोलते है heterochromatin this term was proposed by hits these regions are localized near centromere तो देखो आपने chromosome का structure देखा होगा chromosome का structure कुछ इस तरीके से होता है और बीच में centromere present होता है तो centromere भी आखे DNA से ही बना है न मतलब यह पूरा का पूरा chromosome का structure जो है यह chromatin network से ही बना है लेकिन यह बीच में हमारा chromosome इतना dark क्यों दिखाई देता है क्योंकि वहाँ पर heterochromatin present होते हैं और बाकी पूरे region में क्या present होते हैं यू chromatin present होते हैं तो centromere हो या फिर telomere की अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या present होता है heterochromatin होता है ओके तो these regions are localized near centromeres telomeres and are also intercalated मतलब बीच बीच में भी dark dark color के spots present रहते हैं इट इस genetically mostly inactive देखो आपको one mark के लिए पूछ सकते हैं गेव two difference between heterochromatin और uchromatin तो आप simple भाशा में क्या बोलोगे heterochromatin are condensed chromatin, uchromatin are thread-like structure heterochromatin are transcriptionally inactive क्योंकि कोई भी चीज तब काम करेगी जब वो simple form में present हो किसी भी चीज को divide करने के लिए उसको पहले simple form में लाना पड़ता है अगर ऐसा bundle present है तो इसको हम तोड़ नहीं पाएंगे वैसे ही अगर DNA आपका simple form में present है तो आप उसको break करके divide कर सकते हो लेकिन अगर वो DNA condensed form में है तो हम उसको division नहीं कर सकते और इसलिए बोलते हैं कि उसको read करना जो condensed DNA होता है कोई भी cell कोई भी enzyme उस DNA में से information reading नहीं कर सकती देखो आपका phone है आपके phone में अगर आपने एक password लगाया है तो information निकालना आसान है लेकिन अगर आपने हर app में password लगाया है तो फिर किसी को information नहीं पता चलेगी आपके phone की तो ऐसे में अगर समझो आप खुद अपना password भूल गए तो phone खराब हो जाएगा समझ में आरी है बात तो वैसे ही अगर single DNA है मतलब single thread like structure है तो उसको read करना आसान है उसको read करके हम protein बना लेंगे transcription मतलब क्या होता है DNA से information लेके protein बनाना तो you chromatin transcriptionally active है क्योंकि you chromatin का DNA read करके हम protein बना सकते है heterocratin transcriptionally inactive है क्योंकि heterocratin condensed form में present है उसको कोई enzyme decode नहीं कर सकती जिसके वज़े से पता ही नहीं चलेगा कि इसमें कौन सी information है और अगर information ही पता नहीं चलेगी तो हम proteins नहीं बना पाएंगे so these regions are localized near centromere telomere and are also intercalated intercalated मतलब बीच बीच में present होना it is genetically mostly inactive heterocratin कैसे होते हैं inactive होते हैं it stains strongly and appears dark अगर आप अपने cell के nucleus में color add करोगे microscope के नीचे देखने के लिए क्योंकि यह colorless होते है microscope के नीचे अगर cell को देखना है तो उसमे stain add करना पड़ता है dye add करने पड़ती है dye dye color तो अगर आप अपने cell में यह nucleus में stain add करोगे तो जो condensed structure है वो जादा color absorb करेगा और जो simple और single structure है वो कम color absorb करेगा so it stains strongly and it appears dark in microscope heterochromatin is two to three times more rich in dna than in euchromatin obviously बात है यह simple dna है यह euchromatin का ऐसा simple thread like structure है और heterochromatin में ऐसे बहुत सारा dna twist हो हो के हो हो के condense हुआ है तो ज़्यादा dna कहा present है heterochromatin में और कम dna कहा present है uchromatin में तो यह था heterochromatin का पाप uchromatin का भी देख लेते हैं the regions of chromonema chromonema मतलब chromosome chromosome का जो region होता है which are non condensed state देखो यह वाला part chromosome का जो यह वाला part होता है यह butterfly के जो punk है ने वाला part यह वाला पार्ट, so the regions of the chromosome which are in non condensed state, they constitute u-chromatin, उसको हम क्या बोलते हैं, u-chromatin, ok, u-chromatin regions stain light, यह हलके color absorb करते हैं, मतलब light color के दिखाई देते हैं, u-chromatin is genetically very much active and fast replicating, replicating मतलब dividing, आप u-chromatin का जो DNA होता है, बहुत fast fast replicate होता है, क्योंकि एक ही thread है, उसको break करना मुश्किल नहीं है, u-chromatin is transcriptionally active, while heterochromatin is transcriptionally almost inactive, यह point बार-बार बोला गया है, मतलब it is very important, CET में यह question आता है, कि कौन सा part active है, u-chromatin का part active है, या heterochromatin का part active है, तो जो DNA simple form में present होगा, वो active होगा, क्योंकि enzymes को read करने में आसानी होगी, क्या read करने में, codes read करने में, हमारे DNA के उपर जो code words होते हैं वो code words read करने में बहुत आसानी होती हैं enzymes को, अगर DNA simple form में हैं, तो u-chromatin simple form में होता है, इसलिए वो active होता है, transcriptionally, मतलब उसको read अच्छे से किया जा सकता है, उससे protein बनाई जा सकती है, heterochromatin condensed form में होता है, इसलिए उसको read नहीं कर सकते हैं, इसलिए उसमें transcription नहीं होता है, तो इतना आपको समझ में आया है, अब आपकी textbook में can you recall वाला box दिया है, what is the backbone of DNA structure, तो यह क्या बताया गया है, क्या पूछा गया है, यह आपको 11 standard में था, कि DNA का main backbone क्या है, phosphate, sugar phosphate का जो bond है, sugar और phosphate molecule का जो bond है, that is the backbone of DNA, देखो आपका DNA कैसे बनता है, बहुत सारे nucleotides molecules से मिलकर यह एक nucleotide molecule का मैं structure बना के बता रही हूँ यहाँ यह देखो, यह आपका एक nucleotide molecule है, यहाँ पे nitrogen base है, यहाँ पे यह first carbon, second carbon, third carbon, fourth carbon, यहाँ पर oxygen, ओके, थोड़ा सा गंदा हो गया है, ठीक है, और यहाँ पर आपका present रहता है fifth carbon, और इस fifth carbon से attached होता है, phosphorus group, phosphorus acid group, तो यह जो हो nitrogenous basis of DNA, यह आपको answer करने है, nitrogenous basis, nitrogen basis, 4 type के होते हैं, मैं आपको short form बता रही हूँ, A, G, C, T, इनके full form आपको comment section में लिख कर बताने है, A, G, C, T, and U, 5 nitrogenous basis होते हैं, A, G, C, T, U, next lecture में DNA का पूरा detail structure पढ़ेंगे, don't worry, लेकिन आपको यह nitrogenous basis लिख कर बताना है, आपकी 11 standard की textbook में यह नाम दिये गए है, okay next, what are nucleoside and what are nucleotide, अगर आपके nucleotide में sugar plus nitrogen base है, सिर्फ sugar, sugar plus nitrogen base है, तो इसको हम बोलेंगे nucleoside, क्या बोलेंगे इसको हम nucleoside, और अगर इसमें phosphate add हो जाए, sugar plus nitrogen base में phosphate add हो जाए, तो इसको हम बोलेंगे nucleotide, तो अब बहुत सारे पूछते हैं मैं याद कैसे रहेगा, कि nucleoside में क्या होता है, nucleotide में क्या होता है, तो देखो nucleotide का जो T है, T for 3, 3 का spelling T से start होता है, तो T मतलब 3, मतलब 3 molecules present होने चाहिए, phosphate, sugar and nitrogen base, अगर 2 molecule present है, तो मतलब वो nucleotide नहीं है, वो nucleoside है, और nucleotides के बिना आपका DNA strand बनी नहीं सकता Phosphorus नहीं रहेगा, तो backbone, read की हड़ी नहीं रहेगी, bond किसके साथ बनाएगा, हमारा DNA, ओके, is the DNA double helix, right और left-handed, आपको क्या पूछा गया है, कि DNA कैसा होता है, right-handed होता है कि left-handed होता है, अब ये right-handed helix क्या होता है, left-handed helix क्या होता है, इसके लिए जादा confuse मत हो जाओ, कुछ DNA ऐसे twist होते है, ऐसे right side से twist होते है, और कुछ DNA left side से twist होते है, तो right-handed helix भी होता है, left-handed helix भी होता है, हमको क्या पूछा गया है, is the double helix right और left-handed, तो इसका answer, आपको सिव answer बता रही हूं है, आपका जो DNA होता है, वो right-handed helix होता है, आपका DNA कौन सा helix होता है, ऐसा, ऐसा DNA होता आपको राइट हेलिक्स और लेफ्ट हेलिक्स के बारे में आपके फर्स्ट यर ग्लाजुएशन में बताया जाएगा ठीक है तो यह था कैन्यू रिकॉल वाला पार्ट फाइंड आउट वाले बॉक्स में क्वेस्टन दिया गया है वोटिज यूक्योट्स का जो डियने होता है वो नूकलियोइड में होता है यूकेरियोट्स का डियने होता है वो Place of the DNA comparatively simple होता है उसको pack करने के लिए histone proteins की जरुवत नहीं पढ़ती है eukaryotic DNA को pack करने के लिए histone proteins की जरुवत पढ़ती है तो मैंने बहुत कुछ आपको बता दिया आपको एक ही difference पूछा था मैंने आपर तीन-तीन difference बता दिये सबसे important difference क्या है prokaryotic DNA is present in the nucleoid and eukaryotic DNA is present in the nucleus eukaryotic DNA को mitochondrial DNA बोलते हैं prokaryotic DNA को आप nucleoid DNA या plasmid DNA भी बोल सकते हैं तो यह था आपका आज का session I hope आपको आज की वीडियो अच्छी लगी होगी छोटा साइ topic cover किया है don't worry थोड़ा थोड़ा करके हम upload करने की कोशिश करें कुछ भी upload ना करने से अच्छा है कि थोड़ा थोड़ा upload करें आप अपनी पढ़ाई चालू रखो हम कोशिश करेंगे आपको ज़्यादा से ज़्यादा material प्रोवाइड करने की प्लीज गुस्सा मत होना हमको जैसे टाइम मिल रहा है हम वैसे आपकी help करने की कोशिश कर रहा है अल्रेडी हमने बहुत सारे chapters cover कर दिये हैं जो high weightage के हैं आप वो पढ़ते रहो ये chapter भी मैं promise करती हूं खतम करूंगी ये chapter भी और human health and diseases भी खतम करूंगी और control and coordination भी स्टार्ट करूंगी आपके boards के पहले थोड़ा सा cooperation रखो थोड़ा सा patience रखो चैनल को share कर दो friends के साथ और 23 एपरिल से board exam आने वाले हैं तो जितना हो सके उतना preparation स्टार्ट करो ग्यान लग चैनल के साथ बने रहो आपके लिए बहुत ही जल्द एक surprise वीडियो आने वाला है crash course related जी हां आपने सही सुना crash course के बारे में हमें बहुत जल्द new वीडियो डालने वाले है crash course के बारे में जानने के लिए please channel के साथ बने रहो जल्दी हम वो वीडियो डालेंगे और पढ़ते रहो thank you see you soon stay tuned